आप सभी का हमारे YouTube channel Samrat IAS में स्वागत है। इस समय हम Gymnosperm में Sexual reproduction को पढ़ रहे हैं, यानी अनावृतबीजी पौधों में किस प्रकार लैंगिक जनन की प्रक्रिया होती है। अपने पिछले वीडियोज में हमने देखा था कि आ, एक सामान्य परिचय के साथ साथ हमने मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन की संरचना और विकास को देखा था। इसको मैंने नाम दिया था डेवलपमेंट ऑफ माइक्रोस्पोर। किस प्रकार नर जनन अंग संरचना में दिखाई पड़ता है और इसका किस प्रकार विकास होता है। आज उसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए अपने इस वीडियो में हम देखेंगे मादा जनन अंग या female reproductive organ. Female reproductive organ ये किस प्रकार संरचना में दिखाई पड़ता है और इसका विकास किस प्रकार होता है। इसे हम मेगा स्पोर भी कहते हैं और इस मादा जनन अंग यानी फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन की बात करेंगे तो Gymnosperm में जो फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है ये क्या है कि फीमेल कोन के रूप में दिखाई पड़ता है। किस रूप में दिखाई पड़ता है? फीमेल कोन के रूप में। और ये जो कोन होती है ये मेगा स्पोरोफिल के समूह से निर्मित होती है। हमने क्या बताया कि जो फीमेल कोन होती है ये किसके समूह से बनती है? मेगा स्पोरोफिल के समूह से निर्मित होती है। ये जो मेगा स्पोरोफिल्स होती हैं ये समूह में मिलकर के किसका निर्माण करती हैं? फीमेल कोन का। जो साइकस होता है उसमें फीमेल कोन नहीं पाई जाती है, उसमें क्या पाई जाती है? एक मेगा स्पोर पाई जाती है। क्या पाई जाती है? सिंगल मेगा स्पोर पाई जाती है। किसके अंतर्गत? साइकस के अंतर्गत। और इस साइकस में जो मेगा स्पोरोफिल होती है वो क्या है कि एक पत्ती जैसी संरचना के रूप में दिखाई पड़ती है, जिसका ये बीच वाला भाग कोन जैसा होता है होता है और इसके बाहरी वाले भाग में ये पत्ती जैसी संरचना दिखाई पड़ती है। किस प्रकार की संरचना है? पत्ती जैसी संरचना है और नीचे ये क्या है? आधार है। अगर हम इस साइकस के अंदर मेगा स्पोरोफिल की बात करेंगे तो इस पर अल्टरनेट यानी एकांतरित रूप में ये क्या है कि ओव्यूल लगे होते हैं। क्या लगे होते हैं? ओव्यूल्स। और इस ओव्यूल्स की अगर संरचना के दृष्टिकोण से बात करें तो इस ओव्यूल्स को ओव्यूल्स को तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। नीचे के पार्ट को क्या कहते हैं? लोअर पार्ट बोलते हैं। और बीच वाला पार्ट ये क्या है? मिडिल पार्ट है। और ये क्या है? अपर पार्ट। यानी जो साइकस में मेगास्पोरोफिल्स होती है ये कैसी होती है? नीचे का भाग जो लोअर भाग है इसे जो है पेटियोल भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पेटियोल।
और जो पेटियोल के ऊपर का भाग है, इस भाग को क्या कहा जाता है? ओव्यूलेटेड कहा जाता है, या इसमें ओव्यूल लगे रहते हैं, इसीलिए इसे क्या नाम दिया गया? ओव्यूलेटेड पार्ट। और जो ऊपर का पार्ट होता है जिसमें ये पत्तेनुमा संरचना बाहर ऊपर की ओर दिखाई पड़ती हैं, जिसे क्या कहा गया है? पिन्नेटली। तो इस प्रकार हमने क्या देखा कि ओव्यूल्स हैं, ओव्यूल्स के नीचे का भाग पेटियोल, मध्य का भाग ओव्यूलेटेड, और जो बाहर का भाग होता है उसे क्या बोलते हैं? पिन्नेटली बोलते हैं। और अगर हम इन ओव्यूल की संख्या देखें तो साइकस प्रजाति के अंदर जो उप प्रजातियां हैं उनमें ओव्यूल की संख्या अलग-अलग दिखाई पड़ती है। एग्जाम्पल के तौर पर अगर बात करें तो एक उप प्रजाति है जिसे कहा जाता है साइकस रिवॉल्यूटा। क्या कहा जाएगा? Cycas revoluta. ये साइकस की एक उप प्रजाति है, इसके अंदर जो ओव्यूल होते हैं ये संख्या में अधिक होते हैं। क्या है? संख्या में अधिक होते हैं। और ये भी देखा गया है कि जो साइकस रिवॉल्यूटा के ओव्यूल्स होते हैं वो ऑरेंज कलर में होते हैं। किस कलर में है? ऑरेंज कलर में। साइकस की एक और प्रजाति है जिसे कहा जाता है साइकस सर्सिनेलिस। क्या कहा जाता है? Cycas circinalis. अगर साइकस सर्सिनेलिस की बात करेंगे तो यहाँ पर जो ओव्यूल होते हैं ये संख्या में अधिक बड़े होते हैं। जिस प्रकार साइकस रिवोल्यूटा में अधिक ओव्यूल्स लगे होते हैं उसी प्रकार साइकस सर्सिनेलिस में, साइकस सर्सिनेलिस में भी संख्या में अधिक होते हैं और ये गहरे हरे रंग के होते हैं। कैसे होते हैं? गहरे हरे रंग के। इसके अलावा एक और प्रजाति होती है जिसे हम लोग कहते हैं सीमियंसिस, साइकस सीमियंसिस। अगर हम साइकस सीमियंसिस की बात करेंगे तो साइकस सीमियंसिस के अंतर्गत जो ओव्यूल्स होते हैं ये भी क्या है कि अगर संख्या के दृष्टिकोण से देखेंगे तो इस पर एक या दो लगे हुए होते हैं। कितना? एक या दो। किसमें? साइकस सीमियंसिस में। और एक और प्रजाति है जिसका नाम है साइकस थाविएसियस। क्या नाम है? थाविएसियस। इसके अंदर जो बहुत काम की बात है वो क्या है कि प्लांट किंगडम में हमने क्या बताया, प्लांट किंगडम में सबसे बड़े ओव्यूल पाए जाते हैं। यह आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकता है कि जो हमारा प्लांट किंगडम है उसमें सबसे बड़े ओव्यूल्स इसी के अंदर पाए जाते हैं।
इसके बाद हम आते हैं कि ये जो ओव्यूल है इसकी अगर हम एलएस यानी लॉन्गिट्यूडिनल सेक्शन में देखें तो ये किस प्रकार दिखाई पड़ता है। तो आइए अब हम देखते हैं लॉन्गिट्यूडिनल सेक्शन ऑफ ओव्यूल्स। जब हम इस ओव्यूल्स का लॉन्गिट्यूडिनल सेक्शन काटते हैं तो ये बीच में कुछ इस प्रकार की संरचना दिखाई पड़ती है। इसके ऊपर ये एक कवरिंग होती है और ये जो कवरिंग होती है इसमें थ्री लेयर्स होती हैं। कितनी लेयर्स होती हैं? थ्री लेयर्स। और इन लेयर्स को इंटेगुमेंट कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इंटेगुमेंट। ये बाहर वाली आउटर लेयर और ये बीच वाली मिडिल लेयर या मिडिल इंटेगुमेंट कह सकते हैं, और ये अंदर वाली क्या है? इनर लेयर या इनर इंटेगुमेंट। तो इस प्रकार हमने क्या देखा कि ये जो ओव्यूल्स है और जब इसका एलएस सेक्शन काटते हैं तो ये बाहर की ओर थ्री लेयर में कवरिंग रहती है और इस कवरिंग को सामूहिक रूप से क्या कहा जाता है? इंटेगुमेंट। ये आउटर इंटेगुमेंट है, ये मिडिल इंटेगुमेंट है और अंदर वाली लेयर को क्या कह दिया जाता है? इनर इंटेगुमेंट। आउटर लेयर जो होती है ये फ्लैसी होती है। कैसी होती है? फ्लैसी। और जो मिडिल लेयर होती है ये स्टोनी होती है और जो अंदर वाली लेयर होती है ये भी कैसी होती है? फ्लैसी होती है। और इसके अंदर ये जो संरचना है इसे प्रारंभ में न्यूसेलस कहा जाता है। क्या कहा जाता है? न्यूसेलस। और इसके ऊपरी भाग को माइक्रोपाइल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? माइक्रोपाइल। और ये जो नीचे वाला भाग है इसे क्या कहते हैं? चैलेजा। नीचे वाला भाग चैलेजा, ऊपर वाला भाग माइक्रोपाइल, और ये जो बीच का भाग है इस भाग को क्या कहा जाता है? न्यूसेलस। अभी तक ये क्या है? स्पोरोफिटिक है, यानी यहां पर जो गुणसूत्रों की संख्या है वो कितनी है? Two N number of chromosomes है। जब इस ओव्यूल्स का विकास होता है तो क्या होता है कि ये न्यूसेलस है, इसकी कोशिकाएं सक्रिय हो जाती हैं और सक्रिय होने के दौरान यहाँ की जो एक कोशिका है ये आकार में बड़ी होने लगती है।
ये आकार में कैसी है? बड़ी होने लगी और बड़ी होने के बाद और ये आसपास की जो कोशिकाएं न्यूसेलस की हैं ये सामान्यतः पैरेन्काइमेटस कोशिकाएं ही होती हैं। तो जब ये कोशिका सक्रिय हो गई तो इसमें कुछ लीनियर डिवीजन होता है और ऊपर की तरफ तीन सेल्स बनती हैं और ये दो सेल्स क्या होती हैं, डिजन इसी में डिसअपियर हो जाती हैं। ये जो न्यूसेलस है इसकी एक कोशिका सक्रिय हो जाती है और इस सक्रिय कोशिका को मेगा स्पोर मदर सेल कहते हैं। और इस मेगा स्पोर मदर सेल में क्या होगा, अर्धसूत्री विभाजन होगा और अर्धसूत्री यानी मियोसिस होगी और मियोसिस के पश्चात जो कोशिका बनेगी उसे क्या बोलेंगे, मेगा स्पोर। और यह मेगा स्पोर चूंकि अर्धसूत्री विभाजन के परिणाम स्वरूप बनी है इसलिए यहां पर क्रोमोसोम की संख्या कितनी होगी, एन नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स। ये पहली कोशिका है जो क्या है, गैमेटोफिटिक है। कैसी है, गैमेटोफिटिक। यहां पर जैसे जैसे इसमें मेगा स्पोर आगे बढ़ती जाती है ये न्यूसेलस क्या है, किनारे की तरफ बढ़ता रहता है और एक पतली लेयर के रूप में रह जाता है। आगे चल करके तो ये क्या है कि मेगा स्पोर मदर सेल सक्रिय होकर के किसका निर्माण करती है, मेगा स्पोर का। अब देखते हैं कि मेगा स्पोर, जो ये मेगा स्पोर है ये किस प्रकार आ, इसका विकास होता है और यहाँ पर किस प्रकार आर्किगोनिया और एग सेल का डेवलपमेंट होता है। अभी तक हमने क्या देखा था कि ये आपका बाहर की ओर इंटेगुमेंट है, ये अंदर की ओर एक सेल है जिसे क्या कहा गया था, मेगास्पोर। यहां पर गुणसूत्रों की संख्या कितनी थी, एन। और ये जो न्यूसेलस था, जैसे जैसे मेगास्पोर बढ़ता है न्यूसेलस किनारे की तरफ शिफ्टिंग हो जाती है। अब ये देखते हैं कि ये जो मेगास्पोर है ये किस प्रकार यहां पर एग सेल का डेवलपमेंट होता है, या यूं कह लें कि किस प्रकार मेगास्पोर से आर्किगोनियम या आर्किगोनिया का विकास होता है। तो सबसे पहले होता क्या है कि जो ये मेगास्पोर है यहां पर फ्री न्यूक्लियर डिवीजन होता है। कैसा होता है? स्वतंत्र केंद्रक का विभाजन होता है।
जैसे ही स्वतंत्र केंद्रक यानी फ्री न्यूक्लियर डिवीजन होगा, ये मेगा स्पोर क्या है, आकार में बड़ी हो जाएगी। और ये देखिए, ये जो विभाजन हुआ, यहां पर सेल नहीं बनती है, कंप्लीट सेल नहीं बनती है, केवल केंद्रक का विभाजन होता है। इसीलिए इसे क्या कहा गया, फ्री न्यूक्लियर डिवीजन या स्वतंत्र केंद्रक विभाजन। इसके बाद ये जो विभाजन होता है, ये बहुत महत्वपूर्ण बात है, समसूत्री विभाजन होता है। ऑलरेडी इसके अंदर गुणसूत्रों की संख्या कितनी है, एन नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स, लेकिन जब यहां पर विभाजन होगा तो वहां पर भी गुणसूत्रों की संख्या क्या होगी, आधी ही होगी। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी इसका जो डेवलपमेंट हुआ है ये मेगा स्पोर का अर्धसूत्री विभाजन के द्वारा ही हुआ है। इसके बाद ये जो फ्री न्यूक्लियर डिवीजन है ये बढ़ता रहता है, दो से चार, चार से आठ, इस तरीके से होता है। और समय के साथ जब दो से चार, चार से आठ, आठ से सोलह, इस तरीके से जब विभाजन होने लगता है तो बीच में मेगा स्पोर के क्या है, एक वैक्यूल बन जाती है। क्या बन गई, वैक्यूल, जिसे हम लोग क्या कह देते हैं, रिक्तिका। और जो केंद्रक हैं, ये केंद्रक शिफ्ट होने लगते हैं मेगा स्पोर के बाहर की ओर। यहां पर एक बात और देखी जाती है कि शरद ऋतु अगर है तो शरद ऋतु में ये लगभग 32 न्यूक्लियस यानी ब-, 32 केंद्रक तक का विभाजन होता है और ये डिवीजन यहीं पर रुक जाता है। और शरद ऋतु के बाद जैसे ही ग्रीष्म ऋतु आने को होती है फिर से इसमें विभाजन होने लगता है। और कभी-कभी देखा गया है कि यहाँ पर 2000 से भी अधिक विभाजन हो जाता है। कितना? ये रिक्तिका हो गई और यहाँ पर संख्या में जो केंद्रक हैं यहाँ पर इनकी संख्या कितनी हो जाती है, 2000 से भी अधिक हो जाती है। इसके बाद क्या होता है, इसके बाद जब ये विभाजन कंप्लीट हो जाता है तो ये जो रिक्तिका है, ये जो वैक्यूल है, ये धीरे-धीरे गायब होती है और ये जो मेगास्पोर है इसके पेरिफेरल रीजन से सेंट्रल रीजन की ओर सेप्टा डेवलप होते हैं। कैसे दे-, क्या डेवलप होते हैं? दीवार, सेल वाल बनने लगती है। तो कुछ ये इस प्रकार की संरचना दिखाई पड़ती है। और जब ये छोटे-छोटे आपके क्या हैं, केंद्रक हैं। ये हमने क्या बताया, ये मेगास्पोर है, इसकी बाहरी आउटर वाल है, आउटर वाल से सेंटर की ओर आने पर क्या है, सेल वाल बनती है, ये ट्यूब जैसी संरचना दिखाई पड़ती है। ये वैक्यूल समय के साथ क्या होती है, समाप्त हो जाती है। इसको थोड़ा सा बड़ा किए तो ये कुछ इस तरीके की संरचना होती है। इसके बाद इसमें कुछ ट्रांसवर्स सेल वाल बनती हैं और इस प्रकार इस ये संरचना क्या है, डेवलप हो जाती है। अगर हम इसको और थोड़ा सा डीपली समझें तो इसे थोड़ा सा हम इसे क्या करते हैं, लार्ज करते हैं और इसके बाद हम देखते हैं कि इसमें क्या होता है। तो जब हम इसको और डीपली देखते हैं तो ये जो मेगा स्पोर था, यहाँ की कुछ कोशिकाएं सक्रिय हो जाती हैं और जो कोशिकाएं सक्रिय होती है उस कोशिका को कहा जाता है आर्कीस्पोरियल इनिशियल सेल। क्या नाम दिया गया है? आर्कीस्पोरियल इनिशियल सेल। क्या नाम दिया गया है? Archesporial initial cell. और इसी आर्कीस्पोरियल इनिशियल सेल से आगे चल करके किसका विकास होगा? आर्कीगोनियम का। तो देखते हैं कि इस आर्कीस्पोरियल इनिशियल से किस प्रकार आर्कीगोनिया का विकास होता है। ये सारी प्रक्रिया कहां पर हो रही है? इस मेगा स्पोर के अंदर। और हमने अभी आपको बताया कि यहाँ की सेल्स क्या होती हैं, सक्रिय हो जाती हैं और पेरिफेरल रीजन से सेंट्रल रीजन की तरफ वाल बनती है। और जब ये वाल बन जाती है इसके बाद कुछ इसमें ट्रांसवर्स वाल बनती हैं और जो यहाँ की एक सेल है वो क्या हो गई, सक्रिय हो गई और सक्रिय होकर के क्या बना ली है, आर्कीगोनियल इनिशियल सेल। इस आर्कीगोनियल इनिशियल सेल जो होती हैं इसमें पुनः क्या होता है, विभाजन होता है और विभाजन के फलस्वरूप जो पहला विभाजन होता है वो ट्रांसवर्स होता है और दो प्रकार की सेल्स बनती हैं। पहली सेल को क्या कहा गया, नेक सेल। क्या कहा गया? नेक सेल। ये बाहर की ओर सेल है। क्या है? नेक सेल, बाहर की ओर। और अंदर की ओर जो दूसरी सेल है उसे कहा जाता है सेंट्रल सेल। क्या कहा जाएगा? Central cell. तो हमने क्या देखा कि आर्कीगोनियल इनिशियल सेल, इसमें ट्रांसवर्स डिवीजन होता है और परिणाम स्वरूप दो प्रकार की सेल बनती हैं। बाहर वाली सेल है जिसे क्या कहा गया, नेक सेल, और अंदर वाली जो सेल है इसे क्या कहा गया, सेंट्रल सेल कहा गया। नेक सेल में पुनः विभाजन सेल्स में होता है और एक अपर लेयर बनती है और दूसरी क्या है, लोअर लेयर बनती है। तो इस प्रकार क्या है, ये कुछ ऊपर की लेयर है और ठीक इसके नीचे ये नीचे की लेयर है। तो इस प्रकार हमने क्या देखा, जो नेक्स्ट सेल है वो टू लेयर्स में होती है, आगे चल करके टू लेयर का निर्माण करती है, अपर लेयर और लोअर लेयर। इन्हीं अपर और लोअर लेयर से यहां पर एक चैम्बर बनता है जिसे कहा जाता है आर्कीगोनियल चैम्बर। क्या कहा जाता है? आर्कीगोनियल चैम्बर, आर्कीगोनियल चैम्बर। तो यहां पर ये क्या बना है, आर्कीगोनियल चैम्बर।
और जो ये सेंट्रल सेल होती है इसमें पुनः डिवीजन होता है और डिवीजन होने के पश्चात दो प्रकार की सेल्स बनती हैं। एक सेल को कहा जाता है वेंट्रल कैनाल सेल। क्या कहा जाएगा? Ventral canal cell. और दूसरी सेल को क्या कहा जाता है? Egg cell. देखिए ये, ये सारा डेवलपमेंट किससे हो रहा है? मेगा स्पोर से हो रहा है। और मेगा स्पोर के अंदर गुणसूत्रों की संख्या, क्रोमोसोम्स की संख्या कितनी है? एन है। तो इन सभी सेल्स में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होगी? एन होगी। तो हमने क्या बताया कि आर्किगोनियल इनिशियल सेल सक्रिय होती है और इसका डिवीजन होता है, टू सेल बनती हैं, नेक्स्ट सेल बाहर की ओर और सेंट्रल सेल अंदर की ओर। नेक्स्ट सेल पुनः अपर और लोअर लेयर का निर्माण करेंगी, जिससे किसका डेवलपमेंट होगा? आर्किगोनियल चैम्बर का। और जो सेंट्रल सेल है इसमें दो सेल बनेंगी, वेंट्रल सेल और एग सेल। जो वेंट्रल सेल है वो किसका निर्माण करेगी? वेंट्रल कैनाल सेल का निर्माण करेगी। और जो एग सेल है ये किसका निर्माण करेगी? न्यूक्लियस का। तो इस प्रकार अगर हम एक आर्किगोनियम की संरचना की बात करें तो कुछ इस प्रकार दिखाई पड़ती है। ये आपकी क्या हो गई? नेक सेल्स। और नेक सेल्स के नीचे की ओर ये आपकी क्या हो गई? वेंट्रल कैनाल सेल हो गई। और नीचे की ओर ये आपकी एक बड़ी सेल हो गई जिसे क्या कहा गया? एग सेल कहा गया। ये सब कहां पर डेवलपमेंट इसका हो रहा है? मेगा स्पोर के अंदर। अब इस संरचना को, इस संपूर्ण संरचना को इंडोस्पर्म भी कह दिया जाता है। तो इस प्रकार हमने क्या देखा कि एक मेगा स्पोर किस प्रकार जो है आर्किगोनियम का निर्माण कर लेती है और ये सारी घटना कहां पर हो रही है? माइक्रोपाइल के पास में। जब ये हमारा फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन पूरा बन गया, इसके बाद क्या है कि वायु के द्वारा नर युग्मक यहाँ पर आएगा और आगे निषेचन की प्रक्रिया को कंप्लीट करेगा। हम अपने अगले वीडियो में देखेंगे कि किस प्रकार निषेचन की प्रक्रिया संपन्न होती है, यानी निषेचन एवं भ्रूण का विकास। धन्यवाद, नमस्कार, फिर मिलता हूं अपने अगले वीडियो में।